नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे वेरीकोसिल के उपचार के बारे में। तो हम कवर करने वाले अलग-अलग पॉइंट्स को और जानेंगे कि ये जो प्रॉब्लम है वो किस तरह से ठीक हो सकता है, कितना समय लगता है ये प्रॉब्लम को ठीक होने में। फिर दूसरा जानेंगे कि क्या बिना सर्जरी के भी ये प्रॉब्लम ठीक हो सकता है या नहीं। फिर अलग-अलग टॉपिक्स इसमें कवर करेंगे और सबसे पहले जानेंगे कि ये प्रॉब्लम होता क्यों है और वेरीकोसिल क्या है वो जानेंगे, सिम्टम्स क्या डेवलप होते हैं, डायग्नोसिस कैसे हो सकता है, कौन से ट्रीटमेंट एंड मेडिसिन के ऑप्शन अवेलेबल हैं। तो ऐसे ही आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में। तो अब हमने एक लाइव क्लास वाली बैच भी स्टार्ट की है PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन पे, तो इसके रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं और एक बैच भी स्टार्ट हो चुकी है लाइव क्लास की, तो उसको ज़रूर से ज्वाइन करें। तो लाइव क्लास को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं वेरीकोसिल के बारे में कि ये प्रॉब्लम सबसे पहले तो क्या है। तो इसके अंदर क्या होता है कि जो वेन होती है पुरुषों के अंदर, जो उनके अंडकोश होते हैं, जो टेस्टिकल्स होते हैं, वहाँ पे जो है वो सूजन आ जाती है और वो सूजन आने के कुछ अलग-अलग रीजंस होते हैं, तो उसके कारण ये प्रॉब्लम जो है वो प्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पे डायग्रामेटिकली समझोगे तो काफ़ी इजीली आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे जो आप भाग देख रहे हैं वो है, अ, पुरुषों के अंदर उनका टेस्टिकल का जो भाग है और वहाँ पे जो बैग है वहाँ पे ये एक वेन आई है कि जो, अ, स्पेशली ब्लड सप्लाई के लिए आती है, कि जैसे आर्टरी और वेन जो दोनों होते हैं कि जो ब्लड सर्कुलेशन का काम करती है। तो वेन इस तरह से नॉर्मल होती है और उसके अंदर ये जो वाल होते हैं वो प्रॉपर सही तरीके से फंक्शन करते रहते हैं और जिसके कारण ब्लड सर्कुलेशन सही से हो पाता है हमारे शरीर के अंदर। पर वेरीकोसिल के प्रॉब्लम में क्या होता है कि ये जो वाल होते हैं उनके अंदर कुछ फॉल्ट आ जाता है, डिफेक्ट करा जाता है, जिसके कारण ब्लड सर्कुलेशन सही से नहीं हो पाता। कई बार ब्लड जो है वो बैक साइड में भी फ्लो करने लगता है और ये जो वेन थी वहाँ पे धीरे-धीरे सूजन आने लगती है और उसकी जो साइज है वो बड़ी होती जाती है। एक टाइप से कहे तो एनलार्जमेंट होने लगता है, उसकी साइज बढ़ने लगती है, वहाँ पे सूजन आ जाती है वो वेन में, और जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है उसको हम कहते हैं वेरीकोसिल कहा जाता है। तो सिमिलरली, अ, वेरिकोज वेन की तरह ये प्रॉब्लम है। वेरिकोज वेन में क्या होता है कि शरीर के किसी भी भाग के वेन में, अ, इस टाइप के जो वाल होते हैं उनमें कुछ फॉल्ट आ सकता है या फिर डिफेक्ट आ सकती है। जबकि, अ, वेरिकोज, अ, वेरीकोसिल के अंदर क्या होता है कि सिर्फ और सिर्फ जो टेस्टिकल्स का जो भाग है पुरुषों के अंदर, वहीं पे ये प्रॉब्लम जो है वो होता है।
कि जिसको फॉल्टी स्विच या फिर वाल कहा जाता है, कि जो हमारे शरीर के अंदर एक सिस्टम बनी हुई है कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण जो ब्लड है वो रिटर्न फ्लो ना हो, उसके लिए जो वेन्स होती है उसके अंदर इस तरह से प्रॉपर वाल्स की अरेंजमेंट होती है। पर जो वेरिकोस वेन या फिर वेरीकोसिल के अंदर क्या होता है, जो ब्लड होता है वो रिटर्न भी फ्लो कर होता है, because कि आपका जो वाल है वो डैमेज हो चुका है या फिर वहाँ पे कुछ डिफेक्ट है या फिर वाल अच्छे से काम नहीं कर रहा है, तो इसके कारण ये कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है। तो इसके सिम्टम्स क्या डेवलप हो सकते हैं कि कुछ केसेस में टेस्टिकुलर पेन होता है, क्या फील करता है पेशेंट, तो ये सभी पेशेंट्स के अंदर ये प्रॉब्लम नहीं होती, कुछ लोगों को दर्द होता है, कुछ लोगों को नहीं भी होता। पर शुरुआत यहाँ से हो सकती है, आपको अंदाज आता है थोड़ा थोड़ा टेस्टिकुलर पेन होने के, जहाँ पे आप टच करते हैं तो वहाँ से आपको जो है दर्द जैसा फील होता है। सेकंड हम सिम्टम्स देखें तो जो स्क्रोटम का जो बाग होता है वहाँ पे इस तरह से आपको मांस फील होता है, that means कि एक सूजन जैसी देखने को मिलती है, और इस टाइप का जो बैग ऑफ वॉर्म्स हो ऐसा कंडीशन या फिर ऐसा एक जो प्रोड्यूस होता है वहाँ पे दिखने में आपको इस तरह का वहाँ पे जो है वो देखने को मिलता है, because जो वेन्स होती है वहाँ पे सूजन होती है और उसके कारण एक ऐसी कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है। तीसरा हम देखें तो साइज में डिफरेंस हो जाना, कि दो जो टेस्टिकल्स है उसमें जिस साइड जो प्रॉब्लम है उसकी साइज जो है वो बड़ी हो जाती है, मतलब कि एक छोटा एक बड़ा, या फिर वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है, साइज डिफरेंस आप नोटिस कर पाते हैं। और चौथा कई बार कॉम्प्लिकेशन ये होता है कि जिसके कारण लो स्पर्म काउंट का प्रॉब्लम हो सकता है या फिर मेल इनफर्टिलिटी के जो प्रॉब्लम्स है वो वेरीकोसिल के कारण आगे जाके हो सकता है। अब बात करते हैं उसके डायग्नोसिस के, के निदान कैसे हो सकता है। तो निदान करने के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले जब पेशेंट काउंसलिंग होना ज़रूरी है कि पेशेंट काउंसलिंग के थ्रू जो है वो पता चलता है कि इसको इस टाइप का प्रॉब्लम की, जैसे आप उसको सिम्टम्स वगैरह पूछते हैं कितने टाइम से हो रहा है, फिर उसका एक फिजिकल एग्जामिनेशन होता है नॉर्मली, तो भी ये प्रॉब्लम को जो है वो आइडेंटिफाई हम कर सकते हैं। सेकंड है कि अगर डिटेल में जब उसका पता लगाना है तो उसके लिए ज़रूरी है आप अल्ट्रासाउंड स्कैन करवा लो कि जिससे एक प्रॉपर रीज़न पता चलेगा कहाँ पे प्रॉब्लम है। और क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो हाइड्रोसिल का भी प्रॉब्लम है उसमें भी अंडकोश एक छोटा एक बड़ा हो जाता है, तो दोनों प्रॉब्लम्स को हम रूल आउट ना कर सकें या फिर दोनों में से कौन सा प्रॉब्लम जो है उसके लिए हमें एक डिटेल अल्ट्रासाउंड जो है वो स्कैन यहाँ पे कराना पड़ता है। फिर अगर इनफर्टिलिटी का जो प्रॉब्लम हो रहा है या फिर फर्टिलिटी रिलेटेड प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है, वो चेक करने के लिए सीमेंट एनालिसिस जो है वो करानी यहाँ पे काफ़ी ज़रूरी बनती है कि जिससे पता चलता है कि स्पर्म काउंट वगैरह कितने हैं, और सीमेंट एनालिसिस आप यहाँ पे ज़रूर से कराएं। फिर ब्लड टेस्ट भी कराना ज़रूरी पड़ता है कि जिससे टोटल काउंट वगैरह कितने हैं, कोई इन्फेक्शन वगैरह फैल रहा हो वहाँ पे तो भी एक अंदाज आ जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे डायग्नोसिस हो जाता है ये प्रॉब्लम का।
और फिर ट्रीटमेंट के ऑप्शन कि अगर पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा पेन हो रहा है, काफ़ी दर्द हो रहा है, तो उसके लिए पैरासीटामोल ले सकता है वो सिंपल, क्योंकि कई बार ये जो प्रॉब्लम के कारण थोड़ा सा बुखार जैसे भी कंडीशन रहती है, दर्द भी रहता है, तो पैरासीटामोल एक सेफ एंड अच्छा ऑप्शन बनता है। दिन में एक या दो टैबलेट जो है वो पेशेंट ले सकता है 500 मिलीग्राम वाले स्ट्रेंथ का। अगर वो सूट नहीं होती तो आइबुप्रोफेन भी ले सकता है पैरासीटामोल के ऑप्शन में, ये दूसरा ऑप्शन रहेगा ब्रूफेन का पेन रिलीवर्स के अंदर। फिर जो स्क्रोटम है, जो टेस्टिकल्स है, उनको सपोर्ट देने के लिए सपोर्टर जो है वो आपको यूज़ करना चाहिए कि जिसको टेस्टिकल सपोर्टर्स कहा जाता है, वो ज़रूर से पेशेंट को जो है वो यूज़ करना चाहिए। तीसरा है होम्योपैथी के अंदर उसके कुछ ऑप्शंस दिए हैं ट्रीटमेंट के, जैसे कि एस बी एल टैबिकम थर्टी सी एच करके यहाँ पे एक ड्रॉप्स आते हैं, उसके दस या पंद्रह जितने ड्रॉप्स पेशेंट को लेने होते हैं पानी के अंदर, और वो जो है वो दिन में तीन बार जो है वो लेते हैं कि जिससे ये प्रॉब्लम में काफ़ी राहत मिलती है। उसी तरह से आर फोर्टी टू ड्रॉप्स आते हैं, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, उसको भी सिमिलर तरीके से पेशेंट जो है वो यूज़ कर सकता है। फिर यहाँ पे कुछ आप टैबलेट्स देख रहे हैं, इसका भी एक ऑप्शन रहता है, एक या दो टैबलेट पर डे जो है वो पेशेंट कंज्यूम कर सकता है ये प्रॉब्लम को जो है वो मैनेज करने के लिए। फिर हर्बल्स के ऑप्शंस हम देखें तो आयुर्वेदा के अंदर भी उसके कुछ उपचार दिए हैं, कुछ हर्ब्स है जैसे कि वरुणा है, कंचनार है, पुनर्नवा है, इरंड है और रासना जो है। तो ये जो हर्ब्स है उनके अलग अलग मार्केटेड फॉर्मुलेशंस अलग अलग जो फार्मा कंपनी से हर्बल, वहाँ से आपको जो है वो मिल सकता है। अब नेक्स्ट ऑप्शन बनता है सर्जरी का। तो सर्जरी के कौन से ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, तो उसके लिए आपको फर्दर जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स होते हैं उनको विजिट करना चाहिए, कौन से डॉक्टर को मिलना चाहिए वो भी मैं आगे आपको बता दूँ। बट सर्जरी में दो ऑप्शन यहाँ पे बनते हैं, एक है वेरिकोसिलेक्टोमी जिसको कहा जाता है, ये एक ऑप्शन है, और दूसरा लेप्रोस्कोपिक सर्जरी के ऑप्शन है। और ये सर्जरी के लिए आपको कौन से डॉक्टर से मिलना चाहिए, तो एक एम एस जो जनरल सर्जन होते हैं, जनरल सर्जरी करते हैं, उनसे आप फर्दर रेफर कर सकते हैं पेशेंट को, या फिर उनका कंसल्टेशन आपको ज़रूर से लेना चाहिए। दूसरा ऑप्शन देखें तो यूरोलॉजिस्ट या फिर जो यूरोलॉजिकल सर्जन्स होते हैं उनकी एडवाइस लेनी चाहिए, वो क्या कहते हैं उसके अकॉर्डिंग टू आगे जो आप प्लान कर सकते हैं। और तीसरा एंड्रोलॉजिस्ट को जो है वो आप विजिट कर सकते हैं। तो इन तीन में से कोई भी एक डॉक्टर को जो है वो आप विजिट कर सकते हैं, उनकी जो है वो गाइडेंस और उनकी एडवाइस जो है वो आप ले सकते हैं। तो ऐसे ही डिटेल में सीखना है तो लाइव क्लास के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, लिंक जो है वो मैंने कमेंट बॉक्स के अंदर आपको दे दी है, तो वह विजिट करें और लाइव क्लास को जो है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। मेडिसिन कोर्स भी अवेलेबल है तो उसके लिए भी आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं आपका। तो व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर डायरेक्टली मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। Good luck and all the best.